आज हुम आए हैं यहां बुद्रियात शिवनी मध्य प्रदेश में मैत्री इंडिया चानल में आप सभी का सागत है उपस्तित विश्व संग को मेरा साधर नमो बुद्राई आशाडी पोर्निवा से अश्वीनी पोर्निवा तक वर्शवास काल में हमारे शाथ उपस्तित हु कंदजाई ऑनकोमार्य वर्शवास दीन साउतर परland नाको बेहले ओंकर पर्रह आए यहें मंधर की वह अपना को अनुभव है यह यह मैं कि मर्य पर थो पुस्ता ग्रभुदें करें। महामादा को मेरा रिवार रंदर। उपस्ति सिद्धार्ट भुद्धरें अन्मी। पुझर भिक्कुशंग को मेरा अभिवालत। विहार में उपस्ति उपस है। पुपाजी कहा है। आप सभी को साधर नमो बुद्धार जैवी। इस सिद्धार्ट भुद्धर्यार में यहाँ तीश्रा वर्षा है। जो वर्षावास का पारिक्रम यहां मैं नेमित्रुप से संपन करा रहा। इस वर्षावास में जो धिव्चु एक इस्तान पर निवास करते हैं। उसमें वो धम का अध्यान करते हैं। उस अध्यान काल में जो उपासरक उपासिकाएं आती हैं। उनको भी वे धम का प्रभुद्धान करते हैं। आज से करीबन भाई हजार वर्ष पहले तथागर पुद्ध हुए। और उन्होंने अपने जीवन काल में सत्थम्य की घोषना किया। उनका प्रचार प्रशर किया। लेकिन वह काल इतना लंबा हो चुका है। कि अगर उस समय में तथागत पुद्ध न होते। तो ठाई हजार वर्षों तक हम फिर से विश्व जो है फिर से अंधेरे में रहता। और तब कहा जाता कि जो बोधिशत को बाबा साब आमबेट कर हुए है। वे ही बुद्ध हुए है। अगर बाबा साब के पहले अगर तथागत पुद्ध न होते। तो बाबा साब आमबेट कर को ही सम्मेक सुम्वद्ध कहा जाता। तो बाबा साब कहते है कि इतने लंबे समय में बुद्ध की जो बात है यहां तक के जो आई है वो कौन से बात सही है और कौन से बात गलत है ये त्री पिटक में भी हम जा करके इस प्रष्टन नहीं कर पाते। इसलिए किशी भी कारिय की जो प्रमानिक्ता है या किशी भी वेक्ति की जो प्रमानिक्ता है उसके कारिय से मापि जाती है इसलिए बहुत धम्म को अगर हमें मापना है, समझना है और सीखना है तो बाबा साहब को समझ करके ही बहुत धम्म तक हम जा सकते हैं तो बाबा साहब कहते हैं कि इस धम्म का पतन होने का कारण क्या है तो उन्होंने कहा कि बहुत धम्म का कोई समाज नहीं होना एक बहुत धम्म के पतन का कारण रहा है क्योंकि बुद्ध के काल में भिख्चुओं को संग में प्रवेस करने का संसकार था भिख्चुणियों को संग में संसकारित होने का संसकार था कि वे उस संग के सदस्य बनते थे लेकिन उपासकों के लिए कोई संसकार नहीं था कि वो उपासक कह सके कि मैं बहुत धम्म का अव्याई हूं इसलिए बाबा साहब ने कहा कि हमें एक उपासक उपासिकाओं के लिए भी संसकार इस्तापित करना पड़ेगा ताकि वो संसकार से वो जाने कि मैं बहुत धम्म का उपासक या उपासिका हूं तो जिन लोगों ने आज तक के बहुत धम्म का कोई संसकार नहीं किया है जिनोंने फ्रतिद्या करन नहीं की है वे उपासक उपासिकाओं नहीं है आप लोगों के साथ में जैसे साधारन लोग भी आकरके धम्मदेशना सुन्ह बैठते है उसी प्रकार से आप साधारन लोग है लेकिन जिन लोगों ने उसका संसकारविती किया है वे आपको अपने आप उपह सकते है कि हम बहुत धम्म के उपासक है या उपासका है तो बावा साहब ने जो बुद्ध और उनका धम्मा लिखा उन्होंने कहा कि सभी के धम्मों में अपनी उनकी व्यंत है बुष्टक है अभी धन्ती जी ने पहले बताया थी कि हिंदु धर्मवालों के लिए रामाइन है महा भारत है इसायों के लिए उनका बाविविल है बुष्टवान को लिए पुरान है लेकिन बहुत दोग में लिए क्या है तो त्रीपिट अग्रियों है कोई एक भुछ तक नहीं है जिसको 125 कहिए पन्वरंत है जो पढ़ना अस्वन हो इसलिए बावा साब ने कहा कि सारे त्रीपिठक में जो बुद्ध वचन है उनको एकत्रित करना और वो बुद्धों के लिए उपलब्द करां तुछ बुद्ध एंडधम में बावा साब ने जो बुद्ध की मूल सिक्छाएं थी उन सिच्छाओं को एकत्रित किया और अब हमारा काम है कि बावा साब ने जो बुद्धें धम्मा निर्मित किया है वो भालत के बौत्वों के लिए ही नहीं बनिकि विश्व की द्रेश्टी से उसको निर्मित किया है कि हम विश्व के बौत्वों का धम्म ग्रंत होगा कि इस द्रेश्टी से पुलिखामया लेकिन ये बौत्वा का बुद्धाय धम्म जो है ये ग्रंत विश्व के बौत्वों के लिए कब साबित होगा तो इसकी जिम्मेदा की जो है को खारत के बौत्वों की है कि वो उसको विश्व के बौत्वों के लिए एक ऐसा उसको आदफ को कर सके तो तीन मैंने के अवधिकार में मैंने पिछले वर से भी ये कहा था और इश्वर से भी कहा था कि मैं आपका जो गुद्धाय दम्म है खुद तीन मैंने में इसको कंप्रेक्ट आपको समझा दो और इसमें जो भी किसी को कमिया मैसुद होती हो या जो भी समझ में ना आता हो तुबहाँ विश्कार सकरे और बुद्धाय दम्म को समझी क्योंकि जब तक हम धाम को समझ ने सकेगे तक तक हम धाम को रख्षित नहीं रख सकेगे धम्म सुलक्षित तगी रहता है जब उसके शितान तो को जानने वाले लोग मौगिज होते हैं और हर धम्म में साहिब कुछ मुल्विसर होते हैं जिस पर वो धम्मतिका होता है तो उस मिल्व मुल्व से अगर जानिया वाले लोग रहे और लोगों को प्रतियुक्त देने संक्षम रहे तू और विक्ति उस नमसा प्रति को बचल सकते हैं इसलिए भुद्धा और उनके ठंबों में और इसी कौन से बात है जो लोगों को समझ में नहीं आई कि उस समझते के लिए उनके बात है क्या इसको प्रतियों कि क्योंकि कोई विशितान करता समन में नहीं आएगा तो एक अपने जिवन उसका विरुभाद नहीं करता है और बावा सांके जब विश्मक ये कल्यान की तरह की चीज़ को लिखना है तो आपका कल्यान हो सकता है कि नहीं हो सकता है तो इस फील मैंने जीश अवधि में जो नियमित रूप से उपास्ताक उपास्तिका आई है उन लोगों का धम्म के प्रतिया रुजान है वे कुद अपने अपनों से समझ सकते हैं क्योंकि इस धम्म को हमने इस प्रकार से समझा के बताया कि जिस प्रकार से एक वेक्ति बगर भोजन के जीवित नहीं रह सकता बगर भोजन के उसका सरीव जीवित नहीं रह सकता उसी प्रकार से कोई भी विक्ति बगर सद्धम के अपने दीवन में सुखी हो ही नहीं सकता और जिस प्रकार से विक्ति को भोजन की आवशकता है उसी प्रकार से विक्ति को सद्धम में पे चलने की आवशकता है आईसे जो विक्ति हमारे प्रवचन में रहा उसने ऐसा मैसुस किया होगा कि इसके बगर मनुष्य का सुख कहीं भी नहीं है बाबा साब ने कहा कि ये धम तबी सद्धम है जब लोगों के अंदर जिक्यासा पैदा कर दें कि इसके बगर मनुष्य का जीवन होई नहीं सकता तो इस प्रकार से हमने हर विक्ति को जो प्रवचन में रहा उनको बताने का प्रयास किया कि सोतंत्रता, समानता, न्याय ये तीन आधार बिंदु जहां होंगे वहां पर ही आपकी मेत्रिता, मित्रता उत्पन होगी, वहीं पैसानती होगी, वहीं सुख होगा हर विक्ति का अंति में हितु क्या है? सुख तो सुख का पुर्वा आधार इस्तम क्या है? क्योंकि हर जीच कार्य कारण पर ठीकी हुई है आपके परिवार का सुख हो चाहे आपकी समाज का सुख पहली सुख की अवस्ता है उसकी सोतंत्रता अगर आप इसके साथ में रहते हैं वो आपकी सोतंत्रता का हनन करता है तो क्या उसके साथ में आपकी मित्रता हो सकती है अब जिसके साथ में मित्रता नहीं हो सकती क्या उसके साथ में आपको सुख हो सकता है जो आपको समानता का आउसर नहीं देता आपको अपने बराबरी में नहीं रखता क्या वो आपका मित्र हो सकता है जो आपके साथ में न्याय नहीं करता चाहे घर परिवार का पुईंट रेखती हो जो अपने साथ में आपके साथ में न्याय नहीं करता चाहे उसके साथ में आपकी मित्रता हो सकती है और जिसके साथ में आपकी मित्रता नहीं हो सकती वहां पर सांतिश्टाफित नहीं हो सकती और जहां सांतिश्टाफित नहीं हो स कि छिए धम्म के आधार इस्तम है। और यह कि जिस दिल जिस वेक्ति को समझ में आएगा कि इसके भगर मेरा परिवार सुखी नहीं हो सकता तो निश्ची तुरुप से धम्म को इस प्रकार से समझाने का प्रयाज किया कि सद्धम के बगेद आप सुखी रही ही नहीं सकते एक छोटे से उधारां से समझीए कि आपने एक गाय को खरित के लाया है उसको रस्टी से आपने बांदा और उस रस्टी को आपने पकड़ के रखा है अब वो काय जो है वो बाहर क्यों नहीं जा सकती क्योंकि वो रस्टी से बंदी हुई है आप बाहर क्यों नहीं जा सकते क्योंकि आपने गाय क्यों रस्टी को सुकी दोनों आई क्या सोतंत्र दोनों आई क्या नहीं है तो यह सोतंत्रता अगर जिसको चाहिए तो इसको एक मात्राधार है सद्धम का अगर आप अपने जीवन में सुकी रहना चाहते है तो यह सद्धम ही है जो आपको सोतंत्रता, समानता और आपके साथ में ज्याय करने का आउसर देता है तो क्या किशी विक्ति को लगता है कि मुझे पर किशी का अनुसासर नहीं होना चाहिए मैंने सोतंत्र रहना चाहिए अगर आपको लगता है कि हमें सोतंत्र रहना चाहिए तो आपकी सोतंत्रता जो है आपकी सोतंत्रता की ग्यारेंटी कौन देता है क्योंकि एक महिला को तो पुरुस छोड़ता नहीं उसको सोतंत्रता नहीं देता लेकिन कोई महिला या कोई पुरुस वो कहे कि मुझे धिंसा नहीं करनी है चोरी नहीं करनी है विजार नहीं करना है, जूट नहीं बोलना है, नसील यादि वस्तु ये, सिवन नहीं करनी है, तो बताइए, क्या किसी शेकरूटी की आउशकता है आपको, किसी भी वेक्ति को, किसी भी शेकरूटी की आउशकता है क्या है, तब वो वेक्ति जीवन में सोतंत्र रे सकता है, आपके फिछे कानून चल रहा है, आपको डंडा लेकर की चलाता है, क्या आप गलट काम नहीं कर सकते। इसका मतलब है कि आपके पुझे कोई खड़ा है, आप उसके डर से गलट काम नहीं करतें। लेकिन आपने सोयम नहीं कहीं दिया कि मुझे कोई भी गलत काम करना नहीं है, तो क्या किसी कानूं का डर है, तो पहली मनसी की सुखी की अवस्ता है उसकी सोतंत्रता, और इस सोतंत्रता प्रताम करता है सद्धम्म, इसलिए किसी भी वेक्टी को अगर सोच के देखेगा, कि जलना उसकी मजबूरी बन जाए, सुख्षा से, जब कि यहां पर मैस समझने के वज़े से हम कहते हैं, पंचे शिरका पालन करो, शिरका पालन करो, लेकिन जी दिन उसको अन्बा होगा, इसके बगर, ना मैसुखी हो सकता, ना मेरा परिवार सक्यों सकता, तो यह बात मैंने बहुत धम्म को हर विक्ति समझ सके, ताकि समझ करके अपने जीवन में उसकais सके, सोतंतरता से जी सके, प्रसंता से जी सके, इस प्रकार से समझाने का बोदेंटर्म का प्रियास किया, और इन लगों को भी भी समझ में नहीं आया हो, कोई भी शितांत समझ में नाय हो, तो ब जीवन में और कुछ हमने बाते जो बहुत दम्म में सिखी है, समझी है, कि अंतिम अंतिम समय में जो सारी पुद्त थे, वे तथागत पुद्दे के पास में गए और उन्होंने कहा कि तथागत, अब आप मुझे परी निर्वान की अनुमती दे, मै परी निर्वान प्राप्त करना चाहता हूँ, परी निर्वान समझ रहे हैं याने अपना सरी त्यागना चाहता हूँ, तो उन्होंने कहा ठीक है आपने अगर सोच ही लिया है तो आप लगे वैसा करें और तब उन्होंने कहा कि तथागत मुझे से जाने अंजाने में भी जो गलती हुई हो वो मुझे छमा करें तब तथागत ने कहा कि सारे पुत्त यहां क्या छमा करने के लिए बचा है तथागत गुद्ध का कहने का अभी प्राय क्या था कि तीन मनुष्य के बात में तीन बाते जो है आंकार से पड़ी हुई है क्योंकि जो अपने आपको छोटा मानता है फिरो बड़े के साथ में संगर्षा करता है और जहां संगर्षा होता है वहाँ अजांती होती है और जहां अजांती होती है वहाँ पर दुख निर्मान होता है मैं तो इसके बराबर का हूँ ऐसा जो वेक्ति अपने मन में भाव रखता है यह अभी उसका अहंकार है क्योंकि फिर वह उससे योग्य बातिग्रान नहीं करता है तो यह भी उसके लिए एक अंकार है और जहां पर भी अंकार होता है वहाँ पर संगर्षा होता है और जहां संगर्षा होता है वही दुख का निर्मान होता है फिर किसी के मन में ऐसा होता है कि मैं बड़ा हूं अब जिसके मन में मैं बड़ा हूं ऐसा विचार आता है तो वहाँ अपने से जो नीचे होता है उसको जो नीचे मानता है उसको वो उपेख्छा की द्रश्टी से देखता है और उसको वो उपर आने से रोपता है तो ये तीनों बातें जिसके अंदर में हैं ततागत ने कहा कि वह आंकार है छोटा हूँ यह भी आंकार है बराबर का हूँ यह भी आंकार है और मैं बरा हूँ यह भी आंकार है तो कोई विक्ति सोच के देख ले कि मैं छोटा भी नहीं हूँ मैं किसी के बड़ा भी नहीं हूँ और मैं किसी से बड़ा भी नहीं हूँ और फिर बाकी जो बचा हुआ हूँ वही मैं हूँ क्या बचा है बाकी क्या बचा है बाकी तो दथागत बुद्ध ने कहा कि सारी भुत्य क्या है यहां तू और क्या है मैं क्या है माप करने के लिए जहां किसी के बीच में कोई तू और मैं है भी नहीं तो माप क्या किया जा सकता है जब कोई छोटा बड़ा कुछ हो कोई बुले कि मैं छोटा हूं बड़ा हूं बड़ा बर का हूं तो कुछ माप किया जा सकता है लेकिद जहां पर मैं छोटा भी नहीं हूं मैं किसी के बराबर भी नहीं हूं मैं किसी से बड़ा भी नहीं हूं तो फिर पाती बचा हूं क्या हूं अंकार से सुने तो बुले आख सारी पुत्ते यहां क्या मात करने के लिए है तो हमारे बीच में भी क्या मात करने के लिए है कुछ देखे तो जिसके भाव ऐसे समाप्त हो जाए मुझे बड़ो के प्रतियादर करना है कुछ शीखना है छोटे बड़े का भाव नहीं क्योंकि छोटे बड़े का भाव अंकार है सब कुछ हो तो जितना इस पुद्धम में हम समझ सके हैं और जो लोग समझना चाहते या उनको जो समझ में नहीं आया हो उनको समझने का हम प्रयास करेंगे तो इसी तरह से हमने महिलाओं को भी कहा था कि जो महिलाएं अर्ष्टे सिर्खा पालन करती है वे ही पंचे सिर्खा पालन कर सकते हैं क्योंकि पंचे सिर्खा पालन करने के लिए तीन शिरूस को पसोटी लगाती है अन्यताप के साथ में तो कोई आमाद में भी बैठ करके पंचे सिल ग्रण कर लेता है लेकिन क्या हुआ बहुत दम्मकानु आई हो गया कैसे सिल का पालन करने वाला हो गया क्योंकि जिस दिन महिला या पुरुष अष्टशिल का पालन करते है उस दिन वे उरण करते हैं उनको लगता है कि हाँ हम आज कुछ कर रहे हैं झाल और जब आप कुछ करते हैं उनकि दिन तो आप कि बच्छे भी देकते हैं कि हमारे माता तिता क्या कर की तो वही शंसे करती बच्चेों को पास में आएगी अभी बहुत से कुछ लोगों में ये बात चलेगी कि नहीं हम तो नहीं भी करेंगे अब तक कि नहीं कि ये तो क्या करेंगे तो कैसा लगेगा तो सही बात है जो अब तक के विहार नहीं आए और कुछ लोग आते हैं तो बोलते हैं कब से विहार जाने लगा तो उस वेक्ति को भी लगता है नहीं जाय तो अच्छी बात है अब किशी वेक्ति का जन्म होते ही उसकी मा मर गई उसके पिता जी मर गई और वो कहता है कि नहीं सब वेक्तियों ने अपने माता पिता की शेवा कर ली चाहिए अब उस वेक्ति ने किया क्या है अब उस वेक्ति ने अपने माता पिता की शेवा किया नहीं दूसरों को सिख्षा देते फिर रहा है कि माता पिता की शेवा करनी चाहिए अब उस नहीं किया तो उसके लड़के ने तो देखा नहीं तो क्या उसका लड़का उसकी सेवा करेगा नहीं करेगा लेकिन जिस वेक्ति ने अपनी माता पिता की सेवा गिया वो दुसरों को कह सकता है कि माता पिता की सेवा कर लेज़े उसके बच्चे भी देखेंगे अपनी माता पिता को सेवा करते हुए वो सेवा करेंगे तो हम लोग सीर का पालन नहीं करेंगे और बच्चों को करेंगे तुम सिल्का पालन करें तो क्या आपकर पाएंगे इसलिए हमारी प्रात्मिकता बनती है कि हम सिल्का पालन करें छोटे छोटे बच्चों को भी सिल्का पालन करने का आपकर आपकालें तो निश्चित्रुप से अगर आपने बच्पन में अगर बच्चों को अच्छे संसकार दे दिये तो आप उनके जीवन के लिए निश्चिन्त हो जाएगे और नहीं तो ये उनका बच्पन अगर आपने लाफरवाई में खो दिया तो वे बच्चे अगर अपने जीवन में दुखी रहेंगे तो माबाप फिर जिन्दगी पर अपने जीवन काल में कभी सुखी नहीं रहे पाएंगे क्योंकि बच्चा दुखी रहेगा तो माबाप सुखी नहीं रहे पाएंगे ये सारी बात मैंने इस बहुत ठंव के सिलेबस में सभी को समझाने का प्रयास किया आप लोगों ने कितना समझा ये आप पर ने दड़ करता है आप उसको कितना फालो करेंगे ये आप पर ने ददर करता है तो इसी कड़ी में मैं अपना जो तीन मैने का उरतांद था कि जो आप लोगों ने क्या कुछ किया और जो कुछ करना भागी है उसके लिए तो मैंने आपको निर्देशित कर दिया अगर आप ऐसा करते है तो निश्चित रुफे इस बहुत धमको आप जीवित रख सकते हैं और जीवित रहेगा तो आपके बेटा बेटियों को भी मिलेगा तो अंति में एक बात समापन के समय में बोली देता हूं कि जिस समय से बाबा साफ ने कहा कि ये जो नाव है अभी अ नाव को उस किनारे पी जाना भी बाकी है और इश नाव में आपके सभी आनि‐वाली संत्रति प्रवास करेगी और इस नाव को बनाने में मैंने अपने विरो दियों से बहुत अपमान सहा है और यहां तक मैंने लाया है अब इस धंबन आव को उस किनारे तक के ले जाना आपकी जिम्मेदारी है और ये नाव अगर उस किनारे पे नहीं गई और ये नाव अगर कहीं डूप गई तो सबसे पहले तुम्हारे बेटा-बेटी डूप के मरेंगे इसमें और जब तुम्हारे बेटा-बेटी डूप के मरेंगे तो इसके जिम्मेदार आप होंगे इसलिए हर वेक्ति ने अगर किशी ने अपने बच्चों को जन्मत दिया है तो उनके जीवन को सुरखित रखने के लिए उनको इस नाव को जी जान से बचाना चाहिए तो इसी के भाने आप सबी लोगों को और और साथोवाद के आप लोगों ने सांति प्रुऊ सुना कि बहुतिन अच्छा प्रभ्वनदया है और लो स्ताशी के बारे में बताया मंचशी में और कहा होता है रेससे की स्टोरी बताए और जैसे भंते जी ने बताया आज कि जीवन मुझी नहीं के लिए खाने जैसे अपने लेड़ी खाना खाते हैं वैसे ही सद्धमा की जरूरत है वैसे ही अगर हर वित्धिने सद्धमा का जीवन जीआ तो जरूर अपने जीवन में कुछ कर सकते हैं अच्छा बन सकते हैं, स्रिफ्ट जीवन जब सकते हैं, बहुत वो साधुवास अभी का नमो बुद्धाय जैविए। अच्छा बन सकते हैं, स्रिफ्ट जैविए। आप प्रभादन करें। आज मैं त्रिफ्ट चेनल के तहरें, यूट्यूब चेनल के तहरें, बहुत बहुत सदुवाद है, जिसमें आज इस शिवनी जिला के लिए एक खास बात है कि हम लोग आज और सवा समाफन का कार्कम करने जा रहे हैं। सभी दीवा तपती अतित्यो रतिंग अभाती चंदमा खनद खत्यो तपती जाई तपती ब्रामलो। उद्सवर इसology बुद्धा तपती तैज सा बुद्धा तपती तैजसा तपने जिस्पकार से दिन में सूर्य चमरता है रात्री में चंड्रमा कवज खड़ागर के आधार पर एक छत्वी चमकता है और तबस्या के आधार पर इप्रामण पर इन सब में ये तथागत भगवान गोतंबदों दिनों और रात चमकते हैं ऐसे तथागत भगवान गोतंबदों में कोटी से नाल करता हूँ कोटी से नाल करता हूँ ये धम इसी भारत का यहीं से नुक्त हो गया और उसी आधार पर बड़े बसकत के साथ काने खुन पसीना को सीचते विए पुले प्रुजवित करतने वाले हम बाबा साहिवंबदों को भी में नाल करता हूँ और नाल करता हूँ आज के इस कार्कम में अपनी उपस्तित दिये हैं सभी को मंगल बेत्री जिस प्रकार से आज तीन मैने के वर्षावास काता है अपनी उपस्तिती के याधार पर बुद्वाल भंगे जी ने यहां पर वर्षावास किया है उसी वर्षावास के तहर्ट में तथागत भगवान बोतमुद्व के वजणों को जोडने के लिए मैं आपको आपकी समझ में पेश करना चाहूँ का वर्षावास में कढ़िन चीवर का जो महतु होता है बहुती बढ़ा बहुती इम सराणी जब तथागत भगवान बोतमुद्व तीन मेने का वर्षावास करते थे उस समय का एक जहत्रिश्टान थे कि तमाम भिकूसंग उपासक के साथ में एक चीवर बनाया जाता था उस दिन और रात सोया नहीं करते थे उस देख समय में जब सुबह होते विए चीवर बनता था तो तथागत भगवान बोतमुद्व को सब्रम्भिट किया जाता था दान दिया जाता था तमाम पासकों के लिए कठीन चीवर एक साल में एक बार होता है और उस कठीन चीवर जो कोसत के अधार पर इस विहाद में अगर जो अधनित्त प्रतिदिर के अधार पर जो वर्सावास किये वही अगेला गठीन चीवर होता है वरना दूसरा नहीं सबको तो संगदान दिया जाता है ऐसे सगदान देते विए एक बार तथागत भगवान गोतंबुद्र के समझ में अजासत्रू आया अजासत्रू कहता है कि मेरे पास में धन्य हैं दोलते ही रहे जवारते मोती हैं सारे चीचे में डान करना चाहता हूं और पटीन चीवर का दान मा पवड़ना का तो कि एए अजासत्रू कि तू पासकता था वायस कि तेरे भाग में भी था तेरे कर्मों में भी था तो उसका लाब प्राप्त कर सकता था पर क्या हुआ है तो अब उस लाइका नहीं है कि मेरे में क्या करनी है बस यहीं कभी है कि आएवी अधीतों का सम्माने नहीं कर पाया तूने और ना आने वाले और जाने वालों का किसी प्रिकार से आदर नहीं कर पाया और अपने से बड़ों को कभी नमसकार चमतकार नहीं कर पाया अटू अपने आप में गरुम में था अरे अपने पिताजी का भी मोत अपने हाथों से किया है तो उसका फलदा है तुझे यस नहीं मिलने वाला है इसलिए आप इसके फल के प्राप्त करने वाले यस को प्राप्त करने वाले उसका फलदा ही फल आपको मिलने वाला नहीं है सारा दुन्या का तो समर्पत करते वो मिलने वाला नहीं है इसलिए हमारा धम सब के सांट बे समर्पत रस खंदे से खंदा मिला कर अपने कमाई की देधन का दान दे कर हम उस फल का यस पा सकते है ऐसी हिस्तिति में हम उस फल के लागदाइक होंगे तब ही तो आपका आज का समय आज का दिन आज का फल आपको प्राप्त होगा इसी अधर पर तथागत के बदमचनों के अधर पर उस अजास्तरों को भी वो फल नहीं मिल पाया इसलिए हम कहते हैं कि धम को आच्रण में लाते विए हम अपना करतब को पालं करते हुए और धम के जो अधर पर अपने जीवन में उतारती है क्रम वद चलते हुए अगर अपना जीवन विद्धित करेंगे तो सायच आपको भी वो फल यस मिल सकता है इसलिए हम को धम की आधर पर ही चरना मुची थे तथागर भुपान वो तमुद्धिने तमाम लोगों को घर घर जाकर द्वारदार जाकर नगर नगर जाकर जिस प्रकार से धम की दिशना दिया है आज वो धम फलता भूता है इसलिए हम को समझना पड़ेगा कि यह कंटरता के आधर पर कि नगर मंजिल को समर्पिट ऑफकर तुसरों गे?" खुद सुद्रेगे परिवार सुद्रेगा और रिस्तेदार सुद्रेगे साहरे निते हैं रिस्तेनाते सब सुद्रेगे और गाउं सहरे क्या और देश देश भी सुद्रेगा हमारे में यही कमी है कि हम दूसरों की हुचान को खालना जाते हैं भुजंदान के बारे में दो सब्दा और वोना चंगा में जिस प्रकार से तथागत भगवान को तंबद वैसाली में अपना पक रखे थे विकुसंग के साथ में राजा ने बोला ले ची राजा ने बोला कि आज मेरे नगर मेरे विकुसंग के साथ में तथागत भगवान को तंबद आये हैं तो मैं उनको नगर के लिए मैं उनको आवान करूँगा अमंतर दूँगा कि मेरे नगर में आकर भूज़त प्राप करूँगा ऐसा सोच रहा था बोला नहीं सोच रहा था पर उसके पहले सोचने के पहले अमरपाली ले अपना रत को तैयार करके और तथागत के समख्च में जाती है और पंचान प्रणाम करकर यहां जोड़कर कहती है कि यह तथागत मेरे घर में हिकुसंग के साथ में भूज़त करने आई हूँ तो स्विकार करती जी गया मुझे उसका फ़न में लेक्स आई है अमरपाली काद जब भोजनधार्य का स्विकार किये तथागत में और इसके बाद में जो राजा रिच्वी राजा बाद में आये आने वाले थे इसी बीच में जब और अमरपाली ने लेकर अपना रद को चलाते विए कट मारती वे जराजा से के छलां लागती विए जब जग गई राजा देखते देखते चकीत हो गया क्यों कि वह फल मिलने माला है उससे वह उसका होसला फुलंग था उसका इंदेजार जिस्प्रकार से किया था वह तथा सेतिके लिए कर लिया है इसलिए खुषी कि हमारी वह अपने आपको सैन लेकर पाई और तीमणकी से उसको देखते देखते रहिए कि ऐधस्या के बहुत्यंसे प्राजा साहब यही अंपुरपाली है जो तथागत भगवान गोतंबुत के समक्ष में से जाकर वापस हुई है सायद भोजन के लिए आमतरण कर देगा फिर कोई बात नहीं चाहते हैं तथागत भगवान गोतंबुत के पास में लिच्वी राज़ा जब जाता है वंदन करत करता है मांदन करते के बात मैं उनको मनत्रन करता है तो तथागत भगवान ओतंबुत किया करते हैंों वच्छा को किस्य दूसरेख COI मैं आप न सब्थ को व्टि नहीं करूँंगा जिसके आदे मंतरेमनी से स्वीकार का mają म collect' तो निया घड़ी को समापन करने के लिए आज महापावारणागी आज मनाने जा रहे हैं तीन वर्सका वर्सा बास का तयद आज से परिवार के सांक्त में इस तवर उपासा उपाशिकाओन इस विहार मनाने के लिए आज संकल्प लिया है आज का दिन सुब्ध करते हुए उस निर्वाहित करते हुए आप लोग अपने कर्टब पर रहारत है कि आधार पर आज का दिन में सब अपने अपने खुरूं से अपनी उपस्तिती दिया है उसी प्रकार से तथाकत भगवान को तंदुति के समख्च मे प्लिच्वी राजा अमरपाली के पास में आया कहने लगा कि अमरपाली मैं इसे राज का राजा हूं आज का दिन के लिए मुझे तटाकत का भोजन दान करने के लिए उसरा मिलना चाहिए और तू जाए चितना पैसा ले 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 तू बोल कितना लेना चाहती है पर वो समय म कि हो समय हम से चुखनाने चाहिए वह समय हमसे निकलना नहीं चाहिए और वह टाइम हमसे विछरनाने चाहिए इसलिए द्रेण संकल्गों करका हम 10 कारूँवा को पूरा करना चाहिए तो राजा से क्या बढ़ दिये की है राजा साथ बड़े मुश्कित से लोपने के लिए मैं भागीदारी बढ़ी हूँ जो ततागत भगवान गोतमुत भिकुसंदरी साथ में मेरे बैद्वार में आने वाले हैं उसका फल मुझे ही मिलना चाहिए मुझे धन और दौलत से रुपी और पैसे से क्या मतलब है मैं मुझे उससे कोई मतलब नहीं है मैंने निमतन दे के आया है तो मैं ही उनको भोजर कराऊंगी इसी आधार पर में मेरे बैद्वे रुपे पैसी कि आऊ सकता नहीं है जब इस प्रकार से अमरपाली ने अपना कर्दक पर आयनिता की आधार पर तफा कर्मान को तमद्ध भिक्व संêm को दाने दिया है इसी लिए आप लोग तत्पर हैं कि भिक्व संड को भी दान दे इसी आधारपर आज इस संद को दान देने के लिए अपने अपने घुरों से तैयारी होकर आए हैं और वो तैयारी करते विए आप गोस में गोस घड़ी और उस पल का इतिजार कर रहेगी हम संद को दान देंगे जिसके कारण से आपका कल्यार होगा आपका मंगल होगा आपका और आपके परिवार का उधार होगा इसी आधारपर में अपने सब्दों को यहां पर शमत करना चाहता हूं सबीको नमों दाये जैडी सबक्व बहुतु सबक्व बहुतु सबक्व कोई नहीं बताओगे है मानुम सब को पर नहीं बता होगे और मैं तो कहता हूँ अभी जैसे भी चर्चा हो रही थी यहां पर डोंगरे जी और गड़पाज साहे कोई के वो बोल वो हाई देखो हम भुद्धी जी भी पड़े लिके माई के हमारे पास में अगर हमें तो हज़ारों आज़ी के पीच में इस्टेट पे जाकर बोलें गया समझें पर पीछे नहीं हटेंगे कभी चितना हम में है हम उतना बाटेंगे लोगे के सामझे यह मेरा संदेश है यालिके हर आमी विजवान बने सहाती बने इमतवर बने और डटके मुकालबा करे कि जो बाबा साहिब ने किया और आज उने के संदर से आज तुम को यहां पहुँचा या बाबा साहिब मत भूलना कि हम ने किया बड़ी दुक्ष की बात है माताओं और मेरे साथी वर संदेश मैंने वो समय देका बाबा साहिब को देखा उनका कारवा देखा उनके उपर क्या भीती हो देखा मने मन में रोता हूँ आप लो पर आप नहीं रोते हो गए उस नाम से और जो कोई जानता है समझता है कि ये कौन थे ये फुरूद महाफुरूद तो उनके नाम से एक अकरवत्ती जला करके उनकी बंदना करते है नहीं तो कई तो कुछ नहीं आये खाये इदा से हो चले गए ऐसे भी बहुत से लोग है इसी कारण से समाज आज पीछे गई समझे आज मैं बता रहा हूँ आपको आप जितने भी आए हो आप सब लोग मेरे सामने अभी सब यह हो जिस बहुत बियार की न्यू हमारे सामने रखी गई समझे यहां क्या कार्य करता को आज मीचे कुंबलवार साबर मेश राम जी इनका यह डोंग्रे साब के आपर बैटा पुई राथ के चमाए और यह जगह निश्कित की गई यह तो बहुत जगह मिलने वाली थी बहुत प्लंबा इत्या से को जांदो अब बासुका हमारा भी और चवान भी का और उपासुका थी नापूर में सन्मान किया था तो इस तोर पर अपने चवान भाया नापूर नहीं आपाए उस कारण मैंने उपाकेट लेकर आई हूँ और वहां के जो बुछना भंगों भंतेजी है उन्होंने उनको सन्मान की तौर पार धमबन दिया था तो मैं अपने सिदार पुछार में जो होतेजी है भंतेजी है उनके हाथों से मैं चवान भाया को प्रणा करना चाहते हूँ सादू, सादू, सादू ऐसे द्रमब लास में जोड़े रहे हुए है शादूबाद और आज वर्जावास हमापन कारकरण के अउसर पर मैतरी इंडिया चैनल नागपुर की ओर से सुरिता बागड़े जी समाथ दाता और केम्रा में वीरेत्र डूगरे जी और उनकी समस्त टीम ने जो कवरेज किया हुआ है उसके लिए तदागत वेलफेर सोसाइटी बहुत बहुत सादू आज प्रिशित करती है इस यूटूब चैनल के मदल से जो यहां का प्रशारण है जो यहां की गत्विदिया है नकेवल इंडिया में बल्कि ये देश-विदेश में भी जाएगी और मेत्री इंडिया चैनल का जो कारवा है देश-विदेश में भेला हुआ है और निशित रूप से सितात गुद्वियार का ये जो आज का कारकरां है ये पूरे दुनिया के अंबर में मेत्री इंडिया चैनल के मदल से प्रशारिद किया जाना है तो पुला हम मेत्री इंडिया चेनल नाप्पुर की पूरे टीम को ततागत मेल्पेन सोसाइटी सिताथ कुप्या सिमनी की ओर से बहुत-बहुत शादुवाद प्रिशूद करते हैं बहुत-बहुत बन्यवाद देते हैं जैवी नमभुता इंन地, क्शामचा reconcile, घचत Billie-चत बन्यवाद, क्वादर । क्शामचा में अाल टीम क्वाद को प्रिजशी सिमनी धला टीम के दो फिरनी जडिiphब क्शामचा में उलात लुतिजर से लिफने बनी टीम से नमाया लादवाद laugh